हम्म, कैसे लगते हैं मेरे बाल? गुड, ग्रेट, फैंटाबुलस या लुकिंग लाइक वाओ। <laughs> भाई एडजेक्टिव आप डिसाइड कर लीजिए, लेकिन जो रिजल्ट्स मुझे मिले हैं ना, ये आपके हाथों को तो आपके बालों से दूर रहने ही नहीं देंगे और साथ ही आपको गजब के हेयर ग्रोथ भी देंगे। कहीं देखा है ऐसा ट्रीटमेंट? जब भी स्मूथनिंग ट्रीटमेंट कराओ हमेशा कहते हैं कि बाल गिर गए उसके बाद, है कि नहीं? लेकिन आज तो बाल बढ़ेंगे इसके बाद और ऐसी खूबसूरत सी you know shine, glow, lustre, you'll be really happy. Ready everybody? आइए जानते हैं what all needs to be done. मैं थोड़े से अपने बाल संवार लेती हूँ। और तेरी है ज़मीन तेरा आसमान, तू बड़ा मेहरबान, तू बख्शीश कर, सभी का है तू, सभी तेरे। आपके लिए है ये गाना कि आप सबके लिए और सब आपके लिए। ये जो पोल्यूशन हो रहा है ना, जो कि स्मॉग की तरह हमारे आसपास है, मैं चाहती हूँ कि मेरे परिवार में पचास लाख लोग हैं, अगर इनमें से मतलब पाँच हजार लोग भी इस चीज़ को अपने हाथों में लेते हैं ना कि हम पोल्यूशन को कम करने के लिए किसी ना किसी मुहिम से जुड़ेंगे, ठीक है, एक भावना रखते हैं, तो यकीन मानिए you can do it, we can do it, we all can do it. हम एक डिफरेंस ज़रूर स्थापित कर सकते हैं। इसीलिए प्लीज़ आज किसी ना किसी तरीके से एनवायरनमेंट के लिए आप कैसे बेनिफिशियल हो सकते हैं, इस पर अवश्य काम कीजिएगा। स्वागत करती हूँ अपने परिवार के बहुत सारे खूबसूरत लोगों का, जो कि हर वीडियो में आके अपना दिल खोल के रख देते हैं। Thank you for being a part of Preity Prerna. आप सभी के प्यार, विश्वास और इतने सारे खूबसूरत कमेंट्स के लिए दिल से आभार। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ एक DIY keratin treatment share कर रही हूँ, जो कि आपके बालों में शाइन देगा, ग्लॉस देगा, लस्टर देगा, आपको काफी खुश कर देगा और सबसे इंपॉर्टेंटली हेयर ग्रोथ देगा। फिलहाल शाम हो चुकी है, लाइट थोड़ी सी मंदी हो गई है, लेकिन फिर भी जो शाइन एंड ग्लॉस आप यहाँ देख रहे हैं ना, बस इससे बेहतर ही आपको मिलेगा और आप बेहद खुश हो जाएंगे। इसीलिए बी पॉजिटिव, इंग्रेडिएंट्स के बारे में पढ़िएगा, समझिएगा और फिर इस्तेमाल में लाइएगा। And I am pretty sure कि आप भी अपने बालों को फ्लॉन्ट करते नहीं थकेंगे, खुश हो जाएंगे, काफी काफी अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। तो stay tuned and watch the video completely. तो चलिए शुरू करते हैं हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने वाला केराटिन क्रीम कैसे प्रिपेयर करना है। सबसे पहले आपको चाहिए एक पैन, जिसमें आपको लेना है अप्रोक्सीमेटली चार कप पानी। डन। इसमें आपको लेना है एक कप अलसी के बीज यानी कि फ्लैक्स सीड्स। देखिए ये बीज सुनने में बहुत फैंसी हैं भाई, फ्लैक्स सीड्स, लेकिन आप अपनी नियर बाय ग्रोसरी में पूछेंगे आसानी से आपको मिल जाएगा। ये बहुत पौष्टिक होते हैं, आपकी बॉडी में ओमेगा थ्री की डेफिशिएंसी कभी होगी ही नहीं अगर आप फ्लैक्स सीड्स का सही सेवन करते रहते हैं तो।
ये एक ऐसे बीज होते हैं जो मैजिकली जब आप इसको पानी में बॉईल करते हैं तो ये पूरे के पूरे चार कप पानी जो हमने यहाँ लिया है इसको जेल में तब्दील कर देता है। जी हाँ, इसको आपको केयरफुली टेस्ट करना है। पाँच से सात मिनट जब ये बॉईल हो जाए, आप बहुत केयरफुली इसको लेंगे और चेक करेंगे कि तार बन रही, जैसे चाशनी में तार बनती है ठीक वैसे ही तार बन रही है या नहीं। अगर बन रही है तो आपका जेल बनकर रेडी हो चुका है, जो कि अप्रोक्सीमेटली फाइव टू टेन मिनट्स के बीच में कहीं पर होगा। आप फ्लेम को कर देंगे बंद और इस पूरे के पूरे जेल को गरम-गरम ही छान लेंगे। क्यों गरम-गरम? हाथ जल गया तो? देखिए जब ये ठंडा हो जाता है ना तो ये जेल के अंदर सीड्स फंस जाते हैं। अब आप कैसे निकालोगे? या तो मसलिन क्लॉथ से थोड़ी सी मेहनत करो, थोड़ा मेस हो जाएगा, या फिर आप गर्मा गर्म छन्नी से छानेंगे तो सारे बीज अलग हो जाएंगे और जेल अलग चला जाएगा। ये थोड़ा तरल होगा, जब ठंडा होगा तो बिल्कुल जैसे जेल होता है, जेली वेली वैसा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जैसे आप कन्वीनियंट है, हमें जेल चाहिए, दैट्स इट। इसके बाद अब आपको सेकंड चीज प्रिपेयर करनी है जो कि इस जेल के साथ बाद में ब्लेंड होगी। इसके लिए अगेन आपको लेना है एक पैन, इसको बिल्कुल सिंपल हीट कर लेना है और इसमें आपको लेना है कॉर्न स्टार्च। नाउ आपको कॉर्न स्टार्च डायरेक्टली पैन में नहीं डालना है, आपको चाहिए सबसे पहले गर्म पानी, हल्का सा गुनगुना पानी, गर्म पानी नहीं गुनगुना पानी, और इसमें आपको लेना है एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर। पानी सिर्फ इतना होना चाहिए कि हमें इसको घोलना है, दैट्स इट। तो आप अच्छे से इसको घोल लीजिए, कोई लंप नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल तरल हो जाना चाहिए, किसी भी तरह से कोई पाउडर वाउडर नहीं रह जाना चाहिए। ब्लेंड हो गया। इसके बाद जो पैन गर्म हो चुका है, प्री हीटेड पैन है, इसमें आप अप्रोक्सीमेटली एक ग्लास पानी लेंगे और इस कॉर्न स्टार्च को जो घोल आपने बनाया है वो इसमें ले लेंगे। अच्छे से आप इसको स्टर करेंगे, आप देखेंगे ये सारा का सारा जेल जैसा तब्दील हो चुका है। अब अगर मैं आपसे कहूं कि फ्लैक्स सीड्स के अंदर जो ओमेगा थ्री का कंटेंट है ये आपके बालों के लिए बहुत अच्छा मैजिक करता है, तो कॉर्न स्टार्च के अंदर vitamin A, B, C, E, D नहीं होता है, ई पे आ जाते हैं सीधा, इतने सारे तो विटामिन होते हैं, मैग्नीशियम होता है, कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है, फॉस्फोरस होता है, आयरन होता है। तो ये सारी चीजें आपके बालों के लिए एक बहुत अच्छा टॉपिकल एप्लीकेशन है। शाइनियर बालों को बनाता है, स्ट्रेट करता है, ग्लॉसियर बनाता है, किसी भी प्रकार की परेशानी अगर आपके क्यूटिकल्स में है उसको सॉर्ट करता है। इन शॉर्ट ये आपके स्कैल्प और आपके बालों के लिए एक कंप्लीट कंडीशनर है। जी हाँ, जो जो काम मार्केट बेस्ड कंडीशनर आपके बालों के लिए करता है वो कॉर्न स्टार्च अकेला कर सकता है। डन। जब आप देखेंगे बिल्कुल ये गाढ़ा हो गया, एकदम you know एकदम से बंद गया है आपस में, आप फ्लेम को करेंगे बंद और आप फ्लैक्स सीड्स और कॉर्न स्टार्च का ये जो ब्लेंड है ठंडा होने के बाद दोनों को मिला देंगे। डन। इसमें आपको लेना है अप्रोक्सीमेटली एक चम्मच ऑलिव ऑयल या फिर आर्गन ऑयल, क्योंकि ये केराटिन क्रीम बन रही है हमारे बालों को स्ट्रेटेड करने के लिए, सॉफ्ट करने के लिए, तो बेहतर होगा कि अगर आप इसमें आर्गन ऑयल लें, ठीक है। नहीं है आप ऑलिव ऑयल ले लीजिए, कोई परेशानी नहीं है, वो भी नहीं है तो आप कोई भी ऑयल ले लीजिए, ठीक है।
फॉर द टाइमिंग आप कोई भी ले लीजिए, पर अगला अच्छा ट्रीटमेंट करना चाहते हैं तो आर्गन ऑयल फर्स्ट प्रायोरिटी, नहीं तो ऑलिव ऑयल। अच्छे से आप इसको ब्लेंड कर लीजिए, हैंड ब्लेंडर है तो हैंड ब्लेंडर से कर लीजिए, अदरवाइज सारा का सारा एक मिक्सर ग्राइंडर में लेके ग्राइंड कर लीजिए, आपकी मर्जी। और आपकी गजब की, गजब समझते हैं क्या होता है? गजब मतलब कमाल की, जो तो ये जो हमारी कमाल की केराटिन क्रीम बनकर रेडी हुई है ना, देखने में तो आपको लग ही रहा होगा कि इतनी soft, तो प्रेरणा ने क्या स्पेशल बताया, हमें पता है ये बालों को soft करेगा। यकीन मानिए जितना दिख रहा है उससे कहीं ज्यादा ही आपके बालों को soft कर देगा और हेयर ग्रोथ में जो हेल्प करने वाला है ना, आप बोलेंगे कि भाई इतनी जल्दी बाल लंबे हो गए, हमें पता भी नहीं चला। ये जो क्रीम बनकर रेडी हुई है, आप इसको हफ्तों फ्रिज में रेफ्रिजरेट कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। पर हमने रेफ्रिजरेट करने के लिए प्रिपेयर नहीं किया है, इसलिए हम इसको you know सही सही ढंग से यूज करते रहेंगे। मैं आपको बताऊंगी कैसे। फॉर द एप्लीकेशन आपको ये जो क्रीम है ये डैम्प बालों में लगानी है, यानी कि बिल्कुल भीगे हुए नहीं, बिल्कुल सूखे हुए नहीं, जस्ट अ लिटिल बिट बीच में जो होते हैं ना, जब नहाने के बाद कुछ समय बाद बाल हल्के हल्के गीले होते हैं, वैसे बालों में करना है। बट इफ एट ऑल आप मेरी तरह हैं कि भाई मैं नहाने के बाद नहीं कर सकती ट्रीटमेंट, मुझे पहले ही करना है, तो आप ले लीजिए रोज वाटर, हल्का हल्का अपने बालों को डैम्प कर लीजिए, हल्का नहीं थोड़ा सा ज्यादा है ना, क्योंकि स्प्रे थोड़ा कम कम काम करता है, तो अच्छे से स्प्रे कर लीजिए पूरे स्कैल्प में, पूरे लेंथ पे, और उसके बाद सेक्शन वाइज अच्छे से अपने बालों में करते जाइए। और जब आपके बाल पूरी तरह से आप कवर कर लें, स्कैल्प भी, पूरी लेंथ भी, इसके बाद आप इसको टर्न करके, बहुत ज्यादा कस के जूड़ा नहीं बनाना है, जस्ट अच्छे से फोल्ड कर लीजिए और शावर कैप पहन लीजिए। डन। इसके बाद आप अप्रॉक्सीमेटली 45 मिनट्स इसको अपने बालों में रहने दीजिए, एक घंटे तक भी रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और उसके बाद आप नॉर्मल शैम्पू करेंगे। शैम्पू करने के लिए सबसे पहले आप जस्ट बालों को अपसाइड डाउन करके पहले इस पूरे के पूरे जो ब्लेंड हमने बनाया था, लगाया था, इसको बहने दीजिए। ये कंप्लीटली जब क्लीन हो जाए फिर आप थोड़ा सा शैम्पू लीजिए और अच्छे से अपने बालों को वॉश कर दीजिए। इफ एट ऑल आपको अपने बाल थोड़े से स्टिकी महसूस होते हैं, दोबारा शैम्पू कर लीजिए, कोई परेशानी नहीं है, कोई भी रेसिड्यू आपके बालों में नहीं रहना चाहिए। डन। अच्छे से बालों को वॉश करने के बाद आप इसे नेचुरली सूखने देंगे, कोई हीट नहीं, कुछ नहीं, जस्ट नॉर्मली सूखने दीजिए। अगर धूप सेकने के लिए आपके पास धूप है तो थोड़ी देर धूप सेक लीजिए, कोई परेशानी नहीं है, that's great for your hair. और उसके बाद जब आप अपने बालों को देखेंगे सूखने के बाद, तो बताना सब लोग वापस आके कि कितनी पिक्चर्स क्लिक करी सबने। I am hundred percent sure कि there will be no limit, आप बस पिक्चर्स ही क्लिक करते जाओगे ऐसे वैसे। आपने देखा होगा इस वीडियो के दौरान ही मैंने कितनी बार बाल बांध दिए, कई बार खोल दिए एंड सो मेनी थिंग्स। तो yes, you get so beautiful results कि आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं अपने बालों के साथ and you will be really happy. तो इस पूरे के पूरे ब्लेंड को आप बना के मैंने बताया कि रख सकते हैं फॉर अ लॉन्गर ड्यूरेशन, लेकिन ये keratin treatment आप अगर पंद्रह दिन में एक बार करते हैं कोई परेशानी नहीं है। हर हेयर टाइप, आपका low porosity, high porosity, medium porosity, आपके बाल ऑयली हैं, ड्राई हैं, कैसे भी हैं, आप इसको 15 डेज में एक बार करके अपने बालों को एब्सोल्युटली स्ट्रेटन कर सकते हैं, हेल्दी कर सकते हैं, हेयर ग्रोथ अपने लिए पा सकते हैं। And there are so many benefits. Individual ingredient के अगर आप पढ़ेंगे ना, आप बोलेंगे कि क्यों कराया हमने अभी तक इतने सारे पैसे वेस्ट किया keratin treatment में। पर इट्स ओके, वो भी एक एक्सपीरियंस है जो आपने लिया, पर ये काफी अच्छा और हेल्दी एक्सपीरियंस है जो कि आप घर पर खुद कर सकते हैं बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। Answering few questions around the remedy, क्या हम इसको प्रिपेयर करके रख सकते हैं? मैं बता चुकी हूँ, हफ्तों ये आपके रेफ्रिजरेटर में रह सकता है, पर जल्दी जल्दी यूज कर लीजिएगा। क्या बच्चे यूज कर सकते हैं? बिंदास कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। आराम से उनके बालों में लगाइए एंड उनके भी अच्छे अच्छे बाल होने चाहिए, है कि नहीं? Any side effects that I can mention? बिल्कुल भी नहीं। अगर आप इंडिविजुअली किसी चीज से परेशान हैं तो ऑब्वियसली आप इसको यूज नहीं करेंगे, और भी बहुत सारे विकल्प चैनल पर हैं, आप उनको ट्राई कर लीजिए। अ, लेकिन ये जो मैंने बातें कही हैं about the you know amazing results, ये इसी ब्लेंड के बारे में है। अगर आप चेंजेस करते हैं तो थोड़े बहुत चेंजेस ऑब्वियसली आएंगे, so you can suit yourself, right? क्या हम इसको, अम, हर दिन कर लें? पिटाई हो जाएगी, ठीक है। कोई भी चीज रोज नहीं करनी है, मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन आता है कि हम रोज कर लें। रोज कुछ नहीं करना है, ना ऑयलिंग रोज करनी है, ना सर रोज धोना है, ना रेमेडीज रोज करनी है। डिसिप्लिन वे में करेंगे ना तो अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इस रेमेडी के साथ हम और क्या-क्या कर सकते हैं कि हमें बेटर ऑफ रिजल्ट्स मिले, आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। जी हाँ, अच्छा होगा ना जब ये वीडियो शेयर होगी तो ज्यादा लोगों को पता चलेगा और लोग हमसे जुड़ेंगे, मुझे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा, मैं और अच्छी रेमेडीज आपके लिए लेकर आऊंगी और इस रेमेडी से आपको और भी अच्छी रेमेडीज मिलती जाएंगी। गुड वन ना, आई नो दैट। तो आशा करती हूँ आप सभी को ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो give it a thumbs up. Channel पर नए हैं तो देख चुके हैं यहाँ पर क्या-क्या मैजिक मैं करती हूँ, तो please be a part of this wonderful family. मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए खुश रहिए, प्रेयर्स में बहुत सारी प्रेयर्स जोड़ते रहिए। इतनी सारी चीजें हमारे आसपास हो रही हैं that we have to be vigilant. हम नहीं तो और कौन करेगा, है कि नहीं? So all the very best, looking like a wow. Bye bye.